नमस्कार, मैं हूं आपके साथ शिप्रा और आप देख रहे हैं दिल्ली 99। पश्चिम बंगाल में अभी तक सियासी बवाल थमा भी नहीं था कि एक और बवाल वहां शुरू हो गया। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में जूनियर doctors के साथ हुई मारपीट की घटना के बाद अब देश के तमाम doctors में गुस्सा है और इसीलिए अब डॉक्टर के सबसे बड़े संगठन इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने आज यानी सोमवार को देशव्यापी हड़ताल की घोषणा की है। दरअसल देश के ये सभी doctors प्रदर्शनकारी रेजिडेंट doctors की मांगे नहीं मांगे जाने के चलते नाराज हैं और इसीलिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने आज देशव्यापी हड़ताल की घोषणा की है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने देश के सभी गैर सरकारी साथ ही सरकारी मेडिकल कॉलेज, अस्पताल, नर्सिंग होम में ओपीडी सेवाएं ठप रखने की अपील की है। लेकिन मरीजों के लिए राहत की खबर ये है कि तमाम जो इमरजेंसी सेवाएं हैं वो खुली रहेंगी, तो ये थोड़ी राहत की खबर है। लेकिन जिस तरीके से लगातार 10 मई के बाद से doctors कहीं ना कहीं प्रदर्शन कर रहे हैं या फिर उन्होंने अपनी जो पूरी सेवाएं हैं वो रोक रखी हैं, तो उससे कहीं ना कहीं मरीजों को खासा परेशानी हो रही है। और आज सोमवार को एक बार फिर से लगभग देश भर के 5 लाख doctors ने हड़ताल पर हैं और स्वास्थ्य सेवाएं पूरी तरीके से ठप हो चुकी हैं। देश के अलग अलग राज्यों में तमाम सरकारी गैर सरकारी मेडिकल कॉलेज हों, तमाम जगह doctors हड़ताल पर हैं और इसके चलते मरीज सबसे ज्यादा परेशान हैं। वहीं आपको बता दें, जूनियर्स डॉक्टर्स से ये मारपीट का मामला सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका सुरक्षा को लेकर doctors की डाली गई है उस पर सुप्रीम कोर्ट में कल सुनवाई होगी, लेकिन उससे पहले इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने यह हड़ताल बुलाई है। हालांकि आपको बता दें, एम्स ने पहले इस हड़ताल से अपने आप को दूर रखने का फैसला किया था, वो हड़ताल में शामिल नहीं हो रहे थे, लेकिन उसके बाद आज 1 बजे एक लेटर लिखा गया जिसमें ये बताया गया कि एक जूनियर डॉक्टर पर हमला हुआ है, जिसके चलते आपातकालीन एक बैठक बुलाई गई एम्स में और उसके बाद ये फैसला किया गया कि वो इस हड़ताल का समर्थन करते हैं, यानी वो भी हड़ताल पर रहेंगे। इससे पहले ये खबर आई थी कि एम्स के जो doctors हैं वो इस हड़ताल में शामिल नहीं होंगे, लेकिन उसके बाद जब एक जूनियर डॉक्टर पर हमला हुआ उसके बाद ये फैसला किया गया कि जो एम्स के डॉक्टर होंगे वो भी इस हड़ताल में शामिल होंगे। दरअसल रेजिडेंट डॉक्टर ऑफ एम्स की तरफ से जो लेटर जारी किया गया है उसमें उन्होंने बताया है कि एक जूनियर डॉक्टर पर करीब 1 बजे हमला हुआ। आपको बता दें, सबसे पहले जब बंगाल की घटना हुई, जब वहां जूनियर doctors पर हमला किया गया, उसके बाद सबसे पहले रेजिडेंट doctors ने ही इस घटना के विरुद्ध अपनी आवाज उठाई थी, इसलिए उन पर हमला किया गया है, ऐसा माना जा रहा है। और उसके बाद एक बार फिर से एम्स के जो डॉक्टर हैं वो हड़ताल में शामिल हो गए हैं और वो भी अब डॉक्टर्स की सुरक्षा की मांग कर रहे हैं। और तमाम देश में अलग अलग जो संगठन है वो तमाम लोग देश में जो सरकारी डॉक्टर्स हैं उनकी सुरक्षा और साथ ही अस्पताल को सेफ जोन घोषित करने की मांग लगातार सरकार से कर रहे हैं। हालांकि जहां से ये चिंगारी उठी, यानी पश्चिम बंगाल से कोलकाता में वहां जिस तरीके से हमला हुआ उसके बाद से लगातार वहां की मुख्यमंत्री mamata banerjee doctors को समझाने में जुटी हुई हैं, लेकिन वो लगातार नाकामयाब साबित हो रही हैं और जिसके चलते 10 मई के बाद से लगातार डॉक्टर्स हड़ताल कर रहे हैं, जगह जगह विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि उनका ये साइलेंट प्रोटेस्ट है, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरीके से स्वास्थ्य सेवाएं ठप हो रही हैं उससे मरीजों को खासा परेशानी हो रही है और कहीं ना कहीं अब वो वक्त आ गया है जब इसका हल सरकार को निकालना होगा और साथ ही पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee को भी इस बारे में सोचना पड़ेगा। और अधिक खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें दिल्ली 99।